तो भाइयों, जैसे ही आप व्हाट्सएप को ओपन करके यहाँ पर स्टेटस लगाने आते होंगे तो सिंपली जैसे ही आप कोई भी अपना फ़ोटो या फिर वीडियो सिलेक्ट करते होंगे, उसके बाद जैसे ही उसको सेंड टू स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करते होंगे तो यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन शो होते होंगे। एक है all contacts choose who to include and यहाँ पर नीचे स्पेसिफिक कॉन्टैक्ट्स। तो भाइयों, ये जो फीचर है भी मतलब कि व्हाट्सएप में न्यू ऐड किया गया है। आखिरकार इस फीचर का मतलब क्या है, यदि आपको अभी तक ये स्पेसिफिक कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन नहीं मिला है तो फिर कैसे मिलेगा, एंड भाइयों यदि आप इसको रिमूव करना चाहते हो तो फिर कैसे रिमूव करोगे, एंड इस ऑप्शन का यूज क्या है, आज की इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल डिटेल से इन सभी ऑप्शंस के बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट और आपको बता देते हैं। तो भाइयों, इस ऑप्शन को पाने के लिए सबसे फर्स्ट नंबर पर आपको करना क्या है, यदि आपको नहीं मिला है तो आपको यहाँ पर इस प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है व्हाट्सअप। जैसे ही आप व्हाट्सअप लिखकर सर्च करोगे तो यहाँ पर आपके सामने व्हाट्सअप आ जाएगा। आपको यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है अपडेट, आपके सामने यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन होगा। यदि अपडेट का ऑप्शन आता है तो आपको तुरंत यहाँ से अपडेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको बैक चले जाना है। एंड एंड भाइयों, यहाँ पर अब आपको इस व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सिंपली आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको इस अपडेट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस अपडेट्स के ऑप्शन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको ऐड स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो सिंपली भाइयों यहाँ से आपको कोई एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए भाइयों मैं यहाँ पर ये वाला एक मतलब कि फ़ोटो सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद सिंपली यहाँ पर मैं इस एरो के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने राइट साइड में इस एरो के ऑप्शन पर क्लिक किया, मेरे सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आ गए हैं। एक है ऑल कॉन्टैक्ट्स। तो भाइयों यदि मैं यहाँ पर इस ऑल कॉन्टैक्ट्स पर टिक कर दूंगा तो जितने भी मेरे मोबाइल फ़ोन में कॉन्टैक्ट होंगे उन सभी लोगों को मेरा स्टेटस दिखेगा। एंड यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है स्पेसिफिक कॉन्टैक्ट्स, यदि मैं इस पर क्लिक कर दूंगा एंड भाइयों यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है सिलेक्ट का ऑप्शन, तो सिंपली आपको इस सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप जिन भी लोगों को सिलेक्ट करोगे उन्हीं लोगों को सिर्फ आपका स्टेटस दिखेगा। जैसे कि भाइयों मैं यहाँ पर एक सिलेक्ट कर लेता हूँ अजय जियो, एंड भाइयों मैं यहाँ पर प्रवीण, इस तरीके से इन दो तीन लोगों को सिलेक्ट कर लेता हूँ। एंड भाइयों मैंने यहाँ पर इस राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। तो इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर लिखा हुआ स्पेसिफिक कॉन्टैक्ट, मैं यहाँ पर इस वाले पर टिक कर देता हूँ यहाँ पर। तो भाइयों अब मतलब कि जब मैं ये स्टेटस यदि लगाता हूँ, सेंड स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया तो ये वाला स्टेटस केवल स्पेसिफिक कॉन्टैक्ट्स में तीन लोग थे तो सिर्फ उन्हीं तीन ही तीन लोगों को ही दिखेगा। एंड भाइयों यदि आपको ये ऑप्शन अच्छा नहीं लगता है, आप इसको रिमूव करना चाहते हो तो भाइयों ये मतलब एक प्रकार से देखा जाए तो अच्छा ही ऑप्शन है। यदि आप इसको रिमूव करना चाहते हो तो व्हाट्सएप में कोई ऐसी सेटिंग या कोई ऐसा फीचर नहीं है जिसकी मदद से आप इस ऑप्शन को रिमूव कर पाओ। तो भाइयों आपको मतलब कि एक अच्छी बात है कि आपको ऑप्शन मिल रहे हैं पहले ही, मतलब आपको ध्यान दिलाया जा रहा है कि आप जो स्टेटस लगा रहे हो ये किन लोगों के साथ शेयर करना चाहते हो। यदि एंड भाइयों यदि आप किसी को हाइड करना चाहते हो तो सिंपली आप उसको सिलेक्ट ही मत करना, स्पेसिफिक कॉन्टैक्ट में जाकर एंड उन लोगों को सिलेक्ट कर लेना जिनको आप दिखाना चाहते हो। तो इस तरीके से आप भी बहुत ही आसानी से स्पेसिफिक कॉन्टैक्ट वाले फीचर का यूज़ कर सकते हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को LIKE करना। तो यार तब तक के लिए बाय।